अभी एक साहब हैं, पुलिस में हैं, उन्होंने फ़ोन किया, मौलवी साहब कुछ लोग साइड से भी ला के देते हैं, समझ गया ना, साइड से। बोले मैं मांगता नहीं लेकिन साइड से दे देते हैं, क्या करने का, क्योंकि दूसरों को भी देते हैं तो हमको भी दे देते हैं। बोला नहीं, यही तो आपकी अमानतदारी है, आपके पास यही बचा हुआ है, यही बचा हुआ, और उनको कहिए कि ये मेरी ड्यूटी है और मैं जो जॉब पे आया हूं मुझको पैसा मिलता है, मैं ये काम नहीं कर सकता और आपका पैसा नहीं ले सकता, चाहे जो हो जाए, चाहे जैसी भी हालत में रहे, आपका काम हो गया खत्म, आप दुआ दीजिए, पैसा नहीं लेने का। बोले अच्छा, बोले हाँ, आपकी अमानतदारी के जरिए कितना पैगाम चला जाएगा। तो अभी हालत यह है, पटना हज भवन में ट्रेनिंग भी होती है पुलिस की, और वो पुलिस वाले जहां जहां जाते हैं और जहां गार्ड रहते हैं या काम करते हैं। एक वाक्य ऐसा हुआ, एक आदमी ने कहा, पुलिस का बड़ा आदमी, कि मेरी खुद की गाड़ी ले जाओ और सरकारी पैसे से तेल भरा के ले आओ। तो उसने कहा कि नहीं, सरकार पैसा देती है सरकारी गाड़ी के लिए, आपकी गाड़ी के लिए नहीं। मैं अपनी जॉब छोड़ सकता हूं लेकिन ये काम नहीं कर सकता। आज भी ऐसे लोग जिंदा हैं। तो अब ऐसे लोगों की मांग बढ़ रही है क्योंकि वो लोग पीते नहीं हैं, शराब नहीं पीते हैं, तो देखभाल अच्छी करते हैं, अमानतदार लोग हैं। तो मेरे भाइयों, अपनी अमानतदारी के जरिए, सच्चाई के जरिए आज भी हम और आप लोगों का दिल जीत सकते हैं। इसलिए मैंने कुछ मिसालें आपको दी। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक तो सबसे ऊंचा है, उन्होंने कैसे जीता होगा लोगों का दिल।